तीन देशों के अपने दोरे के पहले पड़ा वे चीन पहुँच चुके हैं प्रधान मंत्री सुभा करीब पॉने चार बजे मोदी ने विशेश विमान से चीन के शियान शेहर में लैंड किया शियान एपोर्ट पर मोदी का भव स्वागत किया गया चीनी अधिकारियों ने मोदी की आगवानी की और लाल कालीं पर कदम बढ़ाते मोदी का चीनी अंदाज में यानि ड्रागन डांस के जरिये वेलकम किया गया प्रधान अंत्री मोदी तीन दिनों की चीन यात्रा पर है और आज ही श्रीयान में चीनी राश्पती शी जिन पिंग प्रोटोकॉल तोड़कर उनसे बेजिंग के बाहर मुलाकात करेंगे तो अब ने चीनी दोरे के पहले दिन पीम मोदी देश शाम श्रीयान में रहेंगे आज ही वहाँ उनकी मलाकाची दी राश्पती शी जिन पिंग से होगी इसके अलावा वो मशूर टेराकोटा वोरियर्स म्यूजियम भी जाएंगे क्या है पीम का पूरा कार्करम आई आपको दिखाते हैं तीन दिन की एतिहासिक चीन यात्रा पर शीयान पहुँच चुके हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी एरपोट पर शांदार पारंपरिक स्वागत ने ये जता दिया है कि चीन अपने खास महमान के इस्तेवाल के लिए पूरी तरह से तयार है प्रधानमंत्री अपने दौले का पहला देप श्रीयान में ही बिताएंगे ये वही शहर है जो राश्पती श्री जिन पिंग का ग्रिह नगर भी है श्रीयान में पियम मोदी का बेहत व्यस्त कारिग्रम है बारतिय समय के मुताबीक सुबह साथ बचकर पचास मिनट पर तेरा कोटा युद्धुसमारग देखने जाएंगे मोदी उसके बाद सुबह नौ बचकर पच्छिस मिनट पर दाजिंग शान मंदिर का मोदी दर्शन करेंगे शियान में ही दोपहर एक बचकर चीनी राश्पती श्री जिन पिंग मोदी का स्वागत करेंगे उसके बाद दोपहर दो बचकर बीस मिनट पर पियम मोदी बौध पैगोड आ जाएंगे जहां वो पवित्र बौध ही फ्रिक्ष्टा दान करेंगे दोपहर तीन बचकर चालीस मिनट पर पियम साउथ सीटी वाल देखने जाएंगे जहां टांग राजवन्ष मोदी का पारंपरिक स्वागत करेंगा शाम चार बजे राश्पती शी जिन पिंग पियम मोदी के सम्मान में भोज का आयजन करेंगे और शाम पांच बजे पोर्ट शेहर में मोदी के स्वागत में सांस्कृतिक कारिक्रम होगा शीयान एक ऐसा शेहर है जिसने इतिहास और आधुनिक्ता दोनों का दामन थाम कर अपने आपको विकास के सफर का मुसाफिर बनाया है यकिनन मोदी भी शीयान के इस बेजोर स्तंगम को भारत में आजमाने की कोशिश जरूर कर सकते हैं शीयान से अंजनावं कश्यव के साथ आज तक बेरो